दोस्तों, आज तक ना जाने आपने कितनी मशीनें देखी होंगी, लेकिन आज इस वीडियो में जो मशीनें हम आपको दिखाने वाले हैं, उन्हें देखने के बाद आप ज़रूर से सोच में पड़ जाएँगे। दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहली मशीन है V double M three hundred और ये एक ब्रिक मेकिंग मशीन है। और ये जो मशीन है, इसने ब्रिक्स बनाने के सारे पुराने तरीकों को पीछे छोड़ दिया है। इस मशीन से ब्रिक्स बनाने के लिए सबसे पहले इसके कंटेनर में रॉ मटेरियल डाला जाता है और जो इसके अंदर मिक्स होता है और फिर रोटेटिंग व्हील्स में आता है और फिर इसके पहिए में लगे फ्रेम से ब्रिक्स बनकर लगातार नीचे बिछती हुई चली जाती है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। और आज की आधुनिक मशीन एक मिनट में करीब 400 ब्रिक्स बना सकती है। अगली मशीन है स्पार्टन लीफ प्रो। दोस्तों, ये जो मशीन आप देख रहे हैं, इस मशीन को पेड़ों की पत्तियों की सफ़ाई करने के लिए डिज़ाइन किया गया है और ये मशीन एकदम वैक्यूम क्लीनर के जैसे काम करती है। इसके आगे की तरफ़ एक बड़ी सेक्शन ट्यूब लगी हुई है और ये पेड़ों की पत्तियों को अपने अंदर खींचकर पीछे लगे कंटेनर में जमा कर देती है। और ये मशीन कितनी ज़्यादा पावरफुल है, इसका अंदाज़ा आप इसकी सफ़ाई को देखकर ही लगा सकते हैं। ये जो मशीन आप देख रहे हैं, इसे कहा जाता है स्टम्प ग्राइंडर। इस स्टम्प ग्राइंडर का इस्तेमाल पेड़ों को काटने के बाद उसके बेस को पूरी तरह से नष्ट करने के लिए किया जाता है। इसमें नीचे की तरफ़ काफ़ी शार्प ब्लेड्स लगाई जाती है और जो ग्राइंडिंग को काफ़ी ज़्यादा ईजी बना देती हैं। और दोस्तों, ये ग्राइंडर पेड़ों के बेस को ज़मीन के अंदर तक ग्राइंड कर देता है और जिससे पेड़ पूरी तरह से नष्ट हो जाते हैं। अगली मशीन है S twenty I V C. दोस्तों, एक स्टोन क्रशिंग मशीन है और ये मशीन बड़े बड़े पत्थरों को कुचल कर एकदम चकनाचूर कर देती है और इस मशीन का इस्तेमाल सड़कें बनाने में किया जाता है। इसका जो रोलर होता है वो काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम होता है और इस पर कुछ बेहद दमदार नुकीले टीथ लगे होते हैं और जिससे पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़े हो जाते हैं और इससे रोड बनाने का काम काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। नेक्स्ट है सैनी excavator. दोस्तों, excavator को दुनिया के सबसे स्किल्ड excavator में से एक माना जाता है क्योंकि ये बेहद मुश्किल से मुश्किल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं और ये कितने पावरफुल होते हैं, इसका अंदाज़ा आप इनके कर्तव्य को देखकर ही लगा सकते हैं और इसके काम करने की एक्यूरेसी को देखकर तो आप हैरान हो जाएँगे। ये जो excavator है ये राइटिंग कर सकते हैं, फ्रूट्स को काट सकते हैं और साथ ही ग्लास में होटल के ज़रिए वाइन भी डाल सकते हैं और ये सारी की सारी चीज़ें इसके काम करने की एक्यूरेसी को दिखाती हैं। अगली है फॉरेस्ट्री मल्चर। फॉरेस्ट्री मल्चर एक लैंड क्लीनिंग मशीन है और ये मशीन काफ़ी तेज़ी के साथ पेड़ों और झाड़ी को हटाने का काम करती है। इसमें आगे की साइड एक फास्ट रोटेटिंग स्किड स्टीयर ड्रम लगा है और जो पेड़ों को काफ़ी तेज़ी से खींचता है और ये मशीन इतना फास्ट काम करती है कि इसके सामने जो भी चीज़ आती है वो इसे डिस्ट्रॉय कर देती है और फिर वहाँ पर आपको एक साफ़ सुथरी जगह देखने को मिल जाती है। ये है spider excavator. दोस्तों, इसे spider excavator इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी हर एक लेग किसी भी डायरेक्शन में एक सेपरेट मूवमेंट कर सकती है और इन excavator को ऐसी जगहों पर काम करने के लिए डिज़ाइन किया गया है जहां पर साधारण excavator के द्वारा काम नहीं कराया जा सकता है, क्योंकि इनके जो स्पाइडर लेग है उनकी मदद से किसी भी सिचुएशन में खुद को पोजीशन कर सकते हैं और काफ़ी आसानी के साथ काम कर सकते हैं। वैसे दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है इन सभी मशीनों में से कौन सी मशीन सबसे ज़्यादा यूज़फुल है? नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।
और अगर आप ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।